आदिवासी हेर ओनिल के बारे में ऐसा क्या है जो लोग नहीं जानते? You might be surprised. आदिवासी हेर ओनिल क्लेम्स तो गिव यू लश्चिस हेल्थी हैर. But is it really that good? इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आदिवासी हेर ओनिल कब और क्यों नहीं लगाना चाहिए? सबसे पहले तो कुछ लोगों ने बताया है कि इस से उनके सर में जलन और अलर्जी हुई है. इसलिए पूरे बालों में लगाने से पहले पैच टेस्ट करना बहुत जरूरी है. और हाँ, अगर आपके बाल तैलिये हैं जा फिर आपको डेंडरफ है, तो ये तेल आपके लिए नुकसान दायक भी हो सकता है. दूसरी बात, इसमें कुछ इंग्रीडियन्ट्स ऐसे हो सकते हैं, जो हर किसी के लिए सही नावाँ. नैचरल होने का मतलब ये नहीं कि वो हर किसी के बालों के लिए सही होगा. अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है, तो ये तेल लगाने से आपको और भी ज्यादा प्रॉब्लम्स हो सकती है. अपका अधिवासी हेर उनिल के साथ क्या एक्सपिरियंस रहा है? हमें कॉमेंट्स में ज़रूर बताएं. So, the key takeaway, कोई भी प्रॉड़क्ट खरीबने से पहले रिसर्च ज़रूर कर लें और अपने बालों की ज़रूरत समझें. अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो, तो लाइक बटन दबाएं और ऐसे ही हेर केर टिप्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें. माच्छा.